यदि आपका जमीन का कोई काग्यात खो गया है आपके पास नहीं है और आप उस काग्यात को निकालने के लिए काफी परेशान है और आपका वो काग्यात नो तो offline मिल रहा है नहीं online मिल रहा है तो ऐसे इस्तितिम अब आपको परेशान होने का बिल्कुल भी आव सकता नहीं ह अब आप जमीन का कोई भी काग्यात, चाहे वो register 2 हो, did हो या क्या वाला जिसको कहते हैं, या फिर आपका खतियान हो, ये सब काग्यात आप डौनलोड कर सकते हैं, यहां आपको बिल्कुल जो है नाम मात्र का फिस देना होगा और आप डौनलोड कर सकते हैं, साथी साथ आपक कोई भी काग्यात जोन हो, उसको जड़ी आप डौनलोड करते थे, तो काफी फटा रहता था, या फिर डिस कलर रहता था, वो परहा ही नहीं जाता था, और नहीं उसका जड़ी आप 2 कोपी कराते, तो वो 2 कोपी बिल्कुल मतलब मिटा हुआ लगता था, तो ऐसा आप नही तो 50% जमिन का ही काग्यात को ओनलेन अपडेट किया गिया है, आपको बता दे, जहां अभी लेखागार में पहले से काग्यात स्टोक करके रखा गया था, जो भी काग्यात रखा था अभी लेखागार में, या फिर आपका तहसिल में जो काग्यात था, वो सभी काग्यात को एक company को दिया गया था online upload करने के लिए scan कर करके वो company का नाम था Messers Capital System Private Limited, ये हर्याना का company था और ये company का गुनवत्ता कार्जाच किये बिना ये company को कार्जभार दे दिया था कि बिहार का जितना property का कार्जात है, वो सभी कार्जात को आप इस company को ये कार्जभार दे दिया गया था तो ये company जो अभी तक में upload किया है जो भी काग्या वो कार्जात का quality बहुत खराब था इतना खराब quality था कि परने का like ही नहीं था, हलाकि जो भी जमीन का owner है, वो owner का सुविधा के लिए government के द्वारा ये कदम उठाया गया था, यदि सभी काग्यात को digitalize कर दिया जाए online कर दिया जाए, तो ऐसे इस्तिति में जो भी रहियत है, जो भी property का owner है, वो easily जो आपना काग्यात को निकाल पएगा, साथी साथ आप लोग को पता ही नहीं था, तो ऐसे इस्तिति में जो है, ये message capital system private limited, जो हर्याना का company है, इस पे अभी जाच चल रहा है, जाच चल रहा है मुख रूप से खराब quality देने के कारा, योकि इसको जो कार्यभार दिया था online करने का, उसमें अभी जो है 50% काज़ात का ही online किया गया है, और जितना काज़ात का online कर दिया गया है, यानि कि जो अभी digital upload है, digital available है, अब वो काज़ात का भी जाच दोबारा से किया जा रहा है, बिहर सरकार के दोबारा, यानि कि digital record का भी जाच किया जा रहा है, कि कुछ अईसा काज्या तो नहीं Upload कर दिया या इतना खराब quality तो अपलोट नहीं कर दिया मानली जिए कोई खत्यान ही है वो दो टुक्रे में बटा हुआ है अब एक ही टुक्रा वहाँ पर अपलोट किया गया है दूसरा टुक्रा ही नहीं ऐसे इस्थिति में जो भी रईयत है उसको काफी प्रैसानी हो रहा था तो इसलिए जो है बिहार गोबर्मेंट के दुबारा ये कदम उठाया गया है साती सार जो है सभी DCLR को भी ये नियोमित रूप से निगरानी करने को कहा गया है कि आपके अंदर में जितना तहसिल है जित प्रोपर्टी का डोकॉमेंट है वो ओनलेन अपडेट ही नहीं है नेट पे मिल ही नहीं रहा है उसका अंदर प्रोसेस में है तो यह जितना कार्ज के लिए आप लोग अंचल जाते थे या फिर तवसील जाते थे तो वह कार्ज जो है काफी लंबा पेंडिंग रखा जाता है अप ने अ lobb अप्युल मेंचे लिए सकते हैं है उसके संग्यान में यह महमला को आप ला सकते हैं कि हमको काफी तंग किया रहा है मेरा काम नहीं गिया जया रहा है तो अइसे इस्थिति quality मिलने वाला है चाहे वो register two or did हो के वाला हो जो भी कागजात हो यानि कि total 36 परकार का कागजात को अभी online update करना है government को ठीक है मतलब यह total यानि कि जमीन का जितना कागजात होता है वो सभी कागजात आपको online उपलब्द कराया जगा और बहुत अच्छा quality मिलने उपलब्द कराया जगा तो जब तक यह कागजात उपलब्द नहीं होगा तब तक जो है अब आगे survey का कार्य अस्टर्ट नहीं किया जगा साथी साथ अभी जो survey का कार्य हो रहा है वो जितना सरकारी जमीन है तो वो सरकारी जमीन का record खंगाला जा रहा है यानि कि सिर्फ काग्यात पर यह देखा जा रहा है कि सरकारी जमीन किस किस जगा पर है और किस अवस्थान है मन लिए जो कोई सरकारी जमीन में तालाब है या फिर चरागा बना हुआ है या फिर और किसी परकारगा है तो वो सभी सरकारी जमीन को जो है मतलब चिन्हित किया जा रहा है जो भी सर्वय अधिकारी है उसके दुबरा एक बार जदी सभी सरकारी जमीन का चिन्हित कर लिया जागा तो उसके बार जो उसका मेजरमेंट किया जागा और मेजरमेंट कर लेने के बार जो है वो सभी सरकारी जवेन का जो भी काग्यात है, उसको डिजिटल कर लिया जागा, यानि कि online upload किया जागा, उसके बाद ही जो है, जो है, जो आम व्यक्ति है, उसका जवेन का सर्वे का कार परारम किया जागा, तो अभी government के तुपरा यही कहा गया है, पहले जो भी काग्यात है, उसको डिजिटल करने पर हम जोड़ दिये हुए हैं, पहले हम सभी काग्यात को डिजिटल करेंगे, और 100% जएड़े डिजिटल का काम पूरा हो जागा, उसके बाद ही हम सर्वे स्टाट करेंगे, और इस हिसाब से यदि अभी देखा जाए, तो जैसे government के दुवारा ये मतलब सुनने को मिला है, मतलब government के दुवारा ये statement दिया गया है, कि 50% जमीन का काग्यात online हो गया है, उस हिसाब से यदि आगे अनुमान लग गया जाए, तो ऐसे इस्तिति में 2-3 महना का अंदर जो है, सभी जमीन का काग्यात, यानि कि जो भी 36 परकार का काग्यात होता है जमीन का, वो सभी काग्यात को online upload कर दिया जागा, उसके बाद जो है आमव्यक्ति का जमीन का सर्वेक किया जागा, तो ऐसे इस्तिति में यदि आपके पास जमीन का कोई भी काग्यात नहीं है, तो आपक कर सकते हैं कैसे डर्नलोड करेंगे वह वीडियो स्कीन पर आ गया है उसमें किली करके आप देख सकते हैं